तो नमस्कार दोस्तों, मैं नाम रुद्रा, आप देखा RP Information. दोस्तों फाइनली आज हमारे PUBG MOBILE के अंदर आ चुका है week 5 के मिशन। तो जितने भी सारे मिशन आए हैं सबको मैं इस वीडियो के अंदर एक्सप्लेन करने वाला हूं। तो वीडियो को लास्ट तक देखना, काफ़ी ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। वीडियो अगर अच्छा लगे वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना। एंड अगर आपने मेरे को अभी तक इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया है तो जाके फॉलो कर सकते हैं। इंस्टा आईडी है RP Information. तो चलिए ज़्यादा न करके आज का ये वीडियो शुरू करते हैं। दोस्तों मेरे पास है ईजेड मिशन लाइसेंस, इसलिए आज मेरे पास आ चुका है week 5 के मिशन। तो अगर आपके पास ईजेड मिशन लाइसेंस नहीं है तो आपके पास आया होगा वीक 4 के मिशन। तो वीक 4 के मिशन में पिछले वीक के अंदर ऑलरेडी एक्सप्लेन करके रखे हैं। तो अगर आपने नहीं देखा है उस वीडियो को, ऊपर आई बटन में अभी वीडियो का लिंक ब्लिंक करता हुआ दिखेगा, इस वीडियो के बाद आराम से जाके देख लेना। तो week 5 का जो पहला मिशन है इसके ऊपर एक हैंडशेक वाला साइन है, मतलब अगर आप कोई भी रॉयल पास फ्रेंड के साथ ये मिशन कंप्लीट करते हैं तो आपको मिलने वाला है एक्स्ट्रा पॉइंट। मिशन काफ़ी सिंपल है कि आपको 100 मिनट तक क्लासिक मोड के अंदर सर्वाइव करना है। तो नॉर्मली अपने रॉयल पास फ्रेंड के साथ मैचेस खेलते रहिए तो आपका ईजिली कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद आता है मल्टी ऑप्शन मिशन, जहाँ पर आपको तीन ऑप्शन देखने को मिलता है। सबसे पहला ऑप्शन है कि आपको 18 एनिमीज़ को किल करना है पी नाइन्टी गन लेके एरिना के अंदर। सेकंड ऑप्शन है कि आपको 4 एनिमीज़ को किल करना है विंग 94 गन लेके क्लासिक मोड के अंदर। एंड तीसरा यहाँ पर जो ऑप्शन है कि आपको 4000 डैमेज देना है लाइब्रेरी टीडीएम के अंदर एरिना के अंदर। तो लाइब्रेरी जो टीडीएम है ये हमें देखने को मिलता है वीकेंड के अंदर। तो तीनों में से जो भी आपको ईजी लगे उसको आप चूज़ करके कंप्लीट कर लीजिए। तो उसके बाद जो नेक्स्ट मिशन है कि आपको एरिना के एक सिंगल मैच के अंदर 1500 डैमेज देना है। तो नॉर्मली अगर आप अच्छी तरीके से खेलते हैं, 15-20 किल करते हैं टीडीएम के अंदर, तो आपका ईजिली कंप्लीट ये हो जाएगा। उसके बाद आता है रॉयल पास प्लेयर का फाइनल मिशन, जहां पर आपको बोला गया कि आपको टीममेट को कैरी करना है व्हीकल के अंदर 10,000 मीटर तक क्लासिक मोड के अंदर। तो अगर आप अपने स्क्वाड में गाड़ी चलाते हैं तो नॉर्मली आपका खेलते खेलते ये मिशन कंप्लीट हो जाएगा। तो उसके बाद आता है नॉन रॉयल पास प्लेयर के मिशन। तो सबसे पहला जो मिशन है ये है एड मिशन, मतलब अगर आप कोई भी रॉयल पास फ्रेंड के साथ ये मिशन कंप्लीट करते हैं तो उनका जो मिशन है वो भी आपके साथ काउंट होता है। दोनों का मिला के यहाँ पर शो करेगा एंड आपका जल्दी जल्दी कंप्लीट हो जाएगा। मिशन काफ़ी सिंपल है कि आपको ग्रेनेड्स को उठाना है 32 मैचों के अंदर। तो हम लोग ग्रेनेड तो उठाते ही रहते हैं क्लासिक मोड के अंदर, तो नॉर्मली खेलते खेलते कंप्लीट ये हो जाएगा। उसके बाद आता है मल्टी ऑप्शन मिशन कि आपको स्कूल के बिल्डिंग के छत के ऊपर आपको 3 बार उतरना है। सेकंड ऑप्शन है कि आपको हाथीन जो कि सैनॉक के अंदर है उसके किसी भी बिल्डिंग के छत के ऊपर 3 बार उतरना है। एंड थर्ड ऑप्शन है कि वाटर ट्रीटमेंट जो कि हमें देखने को मिलता है मीरामार के अंदर, उसके किसी भी बिल्डिंग के छत के ऊपर आपको 3 बार उतर जाना है। तो तीनों में से जो भी आपको इजी लगे उसको चूज़ करके कंप्लीट कर लीजिए, तो आपको यहाँ से मिल जाएगा 50 आरपी पॉइंट। उसके बाद आता है नेक्स्ट मिशन कि आपको 4 एयर ड्रॉप को ओपन करना है क्लासिक मोड के अंदर। तो ये कोई भी एयर ड्रॉप हो सकता है, सरकारी एयर ड्रॉप हो सकता है या आपका जो प्राइवेट एयर ड्रॉप मतलब फ्लेयर ड्रॉप ये भी हो सकता है। बस आपको सबसे पहले जाके ओपन करना है। अगर कोई फ्रेंड आपका पहले ओपन कर लेता है या एनिमी ऑलरेडी ओपन करके रखा है तो आपका काउंट नहीं होगा।
तो उसके बाद जो नेक्स्ट मिशन है कि आपको 10 एनिमीज़ को किल करना है एस के एस लेके एनी मोड के अंदर। तो यहाँ पर एनी मोड बोला गया तो इसको आप टी डी एम के अंदर जाके भी कंप्लीट कर सकते हैं। तो बस आपको एस के एस लेके जाना है एंड जहाँ पर भी बंदे देखो उसको मार देना है टी डी एम के अंदर। तो उसके बाद आता है नेक्स्ट मिशन कि आपको लेवल थ्री का जो वेस्ट है उसको आपको 10 मैचेस के अंदर उठाना है क्लासिक मोड के अंदर। तो नॉर्मली अगर आप ड्रॉप ड्रॉप लूटते हैं तो वहाँ पर आपको इजीली मिल जाएगा, नहीं तो अगर आप कोई हॉट ड्रॉप प्लेसेस के अंदर उतरते हैं तो लूटते लूटते हमें मिल जाता है। तो नॉर्मली खेलते खेलते ये भी हमारा कंप्लीट हो जाएगा। उसके बाद आता है फाइनल मिशन, जो कि है कि आपको 20 एनिमीज़ को किल करना है U M P forty five लेके एनी मोड के अंदर। तो यहाँ पर भी एनी मोड बोला गया है तो इसको भी आप टी डी एम के अंदर कंप्लीट कर सकते हैं। तो इस बार का जो सारे के सारे मिशन है week 5 का बहुत ही सिंपल है, तो नॉर्मली आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो जितने भी सारे मिशन आए थे सबको मैं आपके लिए एक्सप्लेन कर दिया। तो वीडियो कैसा लगा नीचे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताना। वीडियो अगर अच्छा लगा वीडियो को लाइक ज़रूर करना एंड हो सके तो अपने दोस्तों के साथ भी वीडियो को शेयर कर देना। एंड अगर आप पहली बार आए हैं हमारे इस चैनल के अंदर तो नीचे लाल करके सब्सक्राइब बटन है उसको क्लिक करके बेल आइकन को ज़रूर प्रेस करना है, जो ऑल नोटिफिकेशन है उसको ज़रूर ऑन करना ताकि मैं जब भी कोई नया वीडियो अपलोड करूँ आपके सामने नोटिफिकेशन आ जाए। तो चलिए फिर मैं आता हूँ एक नया वीडियो के साथ, तो चलते हैं, have a nice day.